Hello hi good morning, Ram Ram, Radhe Radhe मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका अपने प्यारे परिवार Bsc Bio Wallah. बच्चों आज हम पढ़ेंगे gene interaction का जो टाइप्स है, उसमें हमने आपको लास्ट लेक्चर में ये बता दिया था, जो allelic gene interaction है ये हमने आपको बता दिया था। आज हमको पढ़ना है नॉन allelic gene interaction. तो allelic gene interaction क्या है, आप एक बार बताइए हमको क्या है। तो भैया आप बताएंगे allelic gene interaction वो है जब एक ही जीन के दो एलील के मध्य अगर इंटरेक्शन हो उसको बोला जाता है allelic gene interaction. लाल एलिक नॉन allelic जो gene interaction है उसमें क्या है भैया, दो जीन के मध्य, दो जीन के जो एलील हैं उनके मध्य इंटरेक्शन होता है। तो जो नॉन एलिक सॉरी जो allelic gene interaction था हमने आपको बताया था यहाँ पे interaction between single gene, single gene के मध्य यहाँ पे इंटरेक्शन होता है। और क्या होता है, और देखिए this interaction takes place between alleles of same gene, same gene के जीन के एलील्स के मध्य यहाँ पे इंटरेक्शन होगा। जैसे हमने आपको यहाँ फिगर में बताया था, यहाँ कैपिटल ए और स्मॉल ए है, इन दोनों के बीच यहाँ इंटरेक्शन हो रहा है। ये आपका क्या है, allelic gene interaction. अब नॉन allelic gene interaction क्या है, और हाँ allelic gene interaction में हमने आपको एग्जाम्पल बताया था Incomplete dominance, Codominance और मल्टीपल एलील, और क्या पता था incomplete dominance, codominance, multiple allele और लीदल्टी। तो हमने आपको लीदल्टी में लीदल्टी जो है उसको डेथ फैक्टर भी बोलते हैं। इसमें हमने माइस के कोट कलर को लेके एग्जाम्पल बताया था, और जो मल्टीपल एलील है, जो मल्टीपल एलील है और हमने उसमें एबीओ ब्लड ग्रुप के बारे में बताया था, Codominance में एबी ब्लड ग्रुप के बारे में बताया है, Incomplete dominance में हमने कार्ल कोरेंस का जो मिराबिलिस जलापा है उसको लेके हमने आपको बताया है। ठीक है, तो हमने इन सबको अच्छे से बता दिया है। जिन जिन बच्चों ने ये लेक्चर नहीं कंप्लीट किया है आप अपना जाइए प्लेलिस्ट से लेक्चर को कंप्लीट कर लीजिए। ठीक है, तो आज हमको पढ़ना है नॉन allelic gene interaction. तो नॉन allelic gene interaction क्या है, देखिए इंटरेक्शन बिटवीन टू जीन, दो जीन के मध्य इंटरेक्शन होगा। जैसे दो दो आप दो अलग अलग फ्रेंड है, उन दोनों में जो आप बातें कर रहे हैं दो अलग अलग के बीच इंटरेक्शन हो रहा है, और यहाँ एक ही के बीच इंटरेक्शन हो रहा है। ठीक है, यहाँ दो जैसे कोई व्यक्ति है सो अकेला है, वो अपने बारे में सोच रहा है, स्वयं में इंटरेक्शन कर रहा है, स्वयं से बातें कर रहा है। लेकिन यहाँ दो फ्रेंड है, आप हैं, आपके फ्रेंड है, आप दोनों एक दूसरे से बातें कर रहे हैं, मतलब दो अलग अलग जीन एक दूसरे में इंटरेक्शन कर रहे हैं, एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रहे हैं, वो उनके करेक्टर को इफेक्ट कर रहे हैं, वो उनके प्रोटीन को इफेक्ट कर रहे हैं और नए स्ट्रक्चर को बना रहे हैं, नए नए प्रोटीन नए स्ट्रक्चर को बना रहे हैं।
This interaction takes place between allele of two different gene. दो डिफरेंट जीन के एलील के मध्य यहाँ पे इंटरेक्शन होता है, जैसे हमने आपको फिगर में यहाँ पे दिखाया है। ठीक है बच्चा, फिगर में आपको यहाँ पे दिखाया गया है। देखिए यहाँ पे ये दो क्रोमोसोम है, ये क्रोमोसोम एक है ना, ये क्रोमोसोम सेकंड है, इन दो जीन है, ये देखिए ये एक जीन है और ये अगला जीन है, इनके दो एलील हैं, ये एलील हैं। अब इनके बीच यहाँ पे इंटरेक्शन होगा। किसके बीच बच्चा? यहाँ पे इनके बीच इंटरेक्शन होगा, इसी को बोला जाएगा, क्या बोला जाएगा बच्चा आप बताएंगे? आप बताएंगे इसको बोला जाएगा नॉन allelic Gene interaction या फिर इंट्रा इंट्राजेनिक gene interaction. क्या बोला? इंटरजेनिक gene interaction. ठीक है, टर्मिनोलॉजी थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे। इसको बोला जाएगा नॉन एलिलिक या फिर इंटरजेनिक। हमने इंटर इंटरजेनिक के बारे में बताया था, दो जो इंटरजेनिक है दो जीन के मध्य, इंट्रा मतलब एक ही जीन के दो एलील के मध्य। ठीक है, आपको इसको ध्यान रखना है। ओके बच्चा, इसके एग्जाम्पल में हमको क्या क्या पढ़ना है? इसके एग्जाम्पल में आपको पढ़ना है एपीस्टेसिस। क्या पढ़ना है बच्चा? एपीस्टेसिस। तो इसका ये मेन एग्जाम्पल है एपीस्टेसिस। नेक्स्ट आपको पढ़ना है कंप्लीमेंट्री जीन, संपूरक जीन। ठीक है बच्चा, कंप्लीमेंट्री जीन, इसका रेशियो होता है नाइन इस टू सेवन। जो एक आप डाई हाइब्रिड क्लास का रेशियो आपको पता है nine is to three is to three is to one होता है, लेकिन ये रेशियो ना होकर यहाँ कंप्लीमेंट्री जीन है वहाँ नाइन इस टू सेवन होता है। ऐसे जो एपीस्टेसिस है ये भी दो टाइप का होगा, एक डोमिनेंट होता है डोमिनेंट एपीस्टेसिस, एक होता है रिसेसिव एपीस्टेसिस। तो बच्चा दो टाइप का भी एपीस्टेसिस होता है, इसको आगे हम डिटेल में देखेंगे। तो आपका पहला है पहला है आपका एपीस्टेसिस, नेक्स्ट है आपका कंप्लीमेंट्री जीन, इसका रेशियो आपको नाइन इस टू सेवन देखना है। नेक्स्ट आपका है डुप्लीकेट जीन, डुप्लीकेट जीन का रेशियो होता है, क्या होता है बच्चा, फिफ्टीन इस टू वन। क्या होता है भैया, फिफ्टीन इस टू। देखिए ये जो रेशियो यहाँ पे हमने मेंशन किया है ये इसका फिनोटिपिक रेशियो है, और जीनोटिपिक रेशियो जो डाई हाइब्रिड क्लास का होता है वो सबका सेम होता है। जो हमने 122, 121 ऐसा करके बताया ना, 242, वही होगा सेम, वो आपको याद रखना है। ठीक है, और नेक्स्ट आपको पढ़ना है सप्लीमेंट्री जीन। सप्लीमेंट्री जीन का रेशियो होता है nine is to three is to four. ठीक है बच्चा, सप्लीमेंट्री जीन का रेशियो क्या होता है, nine is to three is to four. Duplicate gene का रेशियो क्या होता है, फिफ्टीन इस टू वन, और कंप्लीमेंट्री जीन का रेशियो होता है nine is to seven. Epistasis का आगे हम देखेंगे क्योंकि यहाँ पे दो टाइप है, एक डोमिनेंट है एक रिसेसिव है, इसलिए इसका रेशियो हम अलग अलग आपको बताएंगे। ओके बच्चा, नेक्स्ट आपको पढ़ना है पॉलीमेरिक जीन, इसका रेशियो है आपका nine is to six is to one. इसका रेशियो क्या है बच्चा, nine is to six is to one. तो भैया हमारी बातें आपको अच्छे समझ में आ गई। हमको क्या पढ़ना है, नॉन allelic gene interaction या फिर इंटरजेनिक gene interaction, मतलब दैट इज इंटरेक्शन बिटवीन दो जीन, टू जीन के मध्य यहाँ पे इंटरेक्शन हो रहा है। ठीक है बच्चा, हमारी बात तो आपको समझ में आ गई। अब हम पढ़े, पहला हमको क्या पढ़ना है, कंप्लीमेंट्री जीन। क्या पढ़ना बच्चा, कंप्लीमेंट्री जीन के बारे में। आप सॉरी कंप्लीमेंट्री जीन नहीं, पहले हम पढ़ेंगे इपीस्टेसिस। ठीक है, यहाँ पे इंटरेक्शन हो रहा है। ओके बच्चा, इंटरेक्शन करके ये कुछ नया प्रोडक्ट बनाएंगे, नया स्ट्रक्चर बनाएंगे। ठीक है, मतलब एक, एक करेक्टर को गवर्न करने के लिए यहाँ पे दो जीन है। ठीक है बच्चा, तो भैया आपको पहला पढ़ना है एपीस्टेसिस। क्या पढ़ना है बच्चा, पढ़ना है आपको एपीस्टेसिस। तो एपीस्टेसिस हम देखेंगे। एपीस्टेसिस को भी हम बोलते हैं इनहिबिटिंग जीन। क्या बोलते हैं बच्चा, इन इनहिबिटिंग जीन। एपीस्टेसिस को ही हम इनहिबिटिंग जीन भी बोलते हैं। ये बातें आपको ध्यान रखना है। देखिए एपीस्टेसिस क्या है, इसका ग्रीक, ग्रीक मीनिंग क्या है पहले देखिए आप लोग। एपीस्टेसिस का ग्रीक मतलब है एक्ट ऑफ स्टॉपिंग। मतलब एपीस्टेसिस का मतलब, ईपी मतलब होता है किसी दूसरे का, स्टेसिस मतलब स्टॉप करना। एपीस्टेसिस में क्या होता है, एक जीन दूसरे जीन की एक्टिविटी को स्टॉप कर देता है। ठीक है, जैसे कोई भैया बलशाली है, कोई ज़्यादा बोलने वाला है, कोई कम बोलने वाला है। तो ज़्यादा बोलने वाला अगर ज़्यादा बोलेगा तो कम बोलने वाला शांति हो जाएगा। तो ऐसे ही है, जो ज़्यादा ये एक जीन है वो दूसरे जीन की एक्टिविटी को कम बंद कर दे रहा है, हाइड कर दे रहा है, स्टॉप कर दे रहा है, इनहिबिट कर रहा है। ठीक है, तो जो है जो एक जीन है वो है वो डॉम मतलब एक जीन है वो डोमिनेंट की तरह काम कर रहा है, वो दू, दूसरा जीन है उसके एक्टिविटी के वो स्टॉप कर दे रहा है, रोक दे रहा है। ठीक है, तो एपिस्टेसिस की पहले हम डेफिनेशन देखेंगे। इसका ग्रीक मीनिंग क्या है, एक्ट ऑफ स्टॉपिंग। एपिस्टेसिस का ग्रीक मीनिंग है एक्ट ऑफ स्टॉपिंग, मतलब एक जीन दूसरे जीन की एक्टिविटी को स्टॉप कर दे रहा है। मतलब दो अलग अलग जीन हैं, दो अलग अलग क्रोमोसोम पे ना, अगर दोनों साथ में प्रेजेंट है तो ये वाला जीन जो ए जीन है वो बी जीन की एक्टिविटी को रोक देगा। आप समझ गए? ठीक है, देखिए वहाँ पे क्या होता था, एक जीन के दो एलील थे, capital A small A, capital A कर रहा है स्मॉल ए की एक्टिविटी को रोक दे रहा था, लेकिन यहाँ दो अलग अलग जीन हैं और ये एक दूसरे की एक्टिविटी को रोक दे रहे हैं। मतलब ये अगर ये जीन कैपिटल ए बी की एक्टिविटी, कैपिटल बी की एक्टिविटी को रोक दे रहा है तो ये एपिस्टैटिक जीन है, और जो जी जिस जीन की एक्टिविटी रुक जा रही है उसको हाइपोस्टैटिक जीन बोलते हैं। आगे हमने आपको बताया है इसी लेक्चर में। ठीक है, epistasis is the interaction between non allelic gene, जैसा कि हमने स्टार्टिंग में बताया है, ये कैसे है, नॉन allelic जीन का इंटरेक्शन है। किसका इंटरेक्शन है बच्चों, नॉन allelic जीन का इंटरेक्शन है।
ये कहाँ प्रेजेंट है? प्रेजेंट एट सेपरेट लोकाई। हमने आपको दिखाया था ये एक क्रोमोसोम था, ये अलग क्रोमोसोम था, ये जीन जो है कि अलग अलग क्रोमोसोम पे ये प्रेजेंट थे। एक यहाँ पे प्रेजेंट था तो एक यहाँ पे, अब दोनों के मध्य इंटरेक्शन हो रहा है, ठीक है। तो ये डिफरेंट सेपरेट लोकाई पे प्रेजेंट है, इन विच वन मास्क या फिर इनिबिट या suppress the expression of other gene. Epistasis में क्या होता है कि मान लीजिए ये क्रोमोसोम है, ऐसे हमने आपको दिखा दिया ये क्रोमोसोम है, तो यहाँ पे जो जीन होगा, यहाँ एक जीन है, यहाँ ये दूसरा जीन है। अब ये जीन क्या होगा, इसकी एक्टिविटी को सप्रेस कर देगा। सप्रेस का निशान ऐसे है, तो प्रोडक्ट हमारा इस जीन का जो है वही प्रोडक्ट बनेगा, ये जीन अपना एक्टिविटी शो नहीं करेगा, ठीक है। इसी को बोला जा रहा है एपिस्टेसिस, मतलब एक जीन दूसरे जीन की एक्टिविटी को इनहिबिट कर दे रहा है या फिर मास्क कर दे रहा है या फिर सप्रेस कर दे रहा है। हमारी बातें आपको समझ में आ गई जी? आपने कहा हाँ समझ में आ गई, ठीक है। तो देखिए आगे क्या है, the gene that suppress other gene called epistatic factor. हमने आपको बताया जो जीन किसी दूसरे जीन, जैसे जो ज़्यादा बोल रहा है उसको क्या बोल रहे हैं, एपिस्टैटिक, और जो शांत हो जा रहा है उसको बोला जा रहा है हाइपोस्टैटिक, ठीक है। तो भैया आप ही महान हैं, आप ज़्यादा बोल रहे हैं, आप ही का एक्सप्रेशन हो रहा है, आप अपने आप को ही एक्सप्रेस कर पा रहे हैं, इसीलिए आपको बोला जा रहा है एपिस्टैटिक फैक्टर। हम शांत हो गए, हाइपोस्टैटिक फैक्टर, ठीक है। तो भैया देखिए अंग्रेजी अल्फ़ाबेट में ई पहले आता है, एच बाद में आता है, उससे आपको याद करना है जो एपिस्टैटिक है ये अपनी इस ये अपनी एक्टिविटी को शो करेगा, और जो हाइपोस्टैटिक है ये अपने आप को प्रिवेंट कर देगा, ये अपने आप अपनी एक्टिविटी को नहीं शो करेगा। तो देखिए the gene that suppress other gene called epistatic factor, the gene which is prevent prevented from exhibiting itself is known as hypostatic gene. तो हमने देखा जो जीन की एक्टिविटी एक्सप्रेस हो रही है उसको एपिस्टैटिक बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं बच्चा? एपिस्टैटिक जीन। और जिसकी एक्टिविटी सप्रेस हो जा रही है उसको हाइपोस्टैटिक जीन बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं बच्चा? हाइपोस्टैटिक जीन बोल रहे हैं। इतना आपको समझ में आ गया तो थम्स अप करिए आप, ठीक है। आप बोल रहे हैं हाँ हमें समझ में आ गया। तो हमने क्या क्या बताया बच्चा? आपने बताया हाँ, हमने बताया आपको, हमने दो टाइप का इंटरेक्शन पढ़ा, कौन सा, एलिलिक और नॉन एलिलिक। एलिलिक को ही हम लोग क्या बोलते हैं, इंटराजेनिक, नॉन एलिलिक को बोलते हैं इंटरजेनिक। क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो एलिलिक था वो एक ही जीन के दो एलिल के मध्य इंटरेक्शन था, जो नॉन एलिलिक था वो दो अलग अलग जीन के मध्य इंटरेक्शन था। देखिए जितना मैं आ, आप क्लियर बता दे रही हूँ उतना अच्छे से कोई नहीं बताएगा। बताएंगे भी, हम अपनी बड़ाई नहीं कर रहे हैं, लेकिन अच्छे से बताया जा रहा है। आप चाहेंगे तो आपके एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ बच्चा, आप अपना वैल्यूएबल कमेंट अगर कमेंट बॉक्स में दे रहे हैं तो मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। और हाँ, जो आपका कॉलेज ग्रुप है ना, उसमें इस लेक्चर को प्लीज़ ज़रूर शेयर करें, ठीक है। जिन बच्चों को नोट्स चाहिए वो व्हाट्सएप पे कनेक्ट कर लें, ओके। तो एपिस्टेसिस के भी दो टाइप है, हमने बताया एपिस्टेसिस के बारे में। एपिस्टेसिस में क्या हो रहा है, एक जीन है जो दूसरे जीन की एक्टिविटी को मास्क कर दे रहा है। तो एपिस्टेसिस भी दो टाइप का है, एक डोमिनेंट एपिस्टेसिस और रिसेसिव एपिस्टेसिस। हमने बताया कि एपिस्टेसिस दो टाइप का है, एक डोमिनेंट एपिस्टेसिस और नेक्स्ट क्या है आपका रिसेसिव एपिस्टेसिस। क्या है बच्चा, हमारे साथ आप रिपीट करिए, डोमिनेंट एपिस्टेसिस और रिसेसिव एपिस्टेसिस। तो डोमिनेंट एपिस्टेसिस का रेशियो क्या है, twelve is to three is to one. हमारे साथ आप लिखेंगे कमेंट में twelve is to three is to one. तो डोमिनेंट एपिस्टेसिस का रेशियो है twelve is to three is to one, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और जो रिसेसिव एपिस्टेसिस का रेशियो है nine is to three is to four. आप कहेंगे मैम ये रेशियो तो आपने सप्लीमेंट्री जीन के बारे में बताता बताया था, ठीक है। देखिए जो सप्लीमेंट्री जीन है वो रेसेसिव एपिस्टेसिस का ही एग्जाम्पल है। तो मैं आपको रेसेसिव एपिस्टेसिस बताऊंगी तो सप्लीमेंट्री जीन नहीं बताऊंगी, ठीक है। तो डोमिनेंट एपिस्टेसिस का रेशियो है क्या है बच्चा, आप बताएंगे ma'am twelve is to three is to one और इसका क्या है nine is to three is to four. इतना आपको याद रखना है। ऐसे हमने जो आपको कम्प्लीमेंट्री का बताया था, सोचिए क्या है कम्प्लीमेंट्री का हमने बताया था, कम्प्लीमेंट्री का हमने बताया था नाइन इज टू सेवन, ठीक है। ये हमने आपको याद लर्न करवा दिया, ओके बच्चा। तो डोमिनेंट एपिस्टेसिस का रेशियो कितना है twelve is to three is to one, ratio का कितना है nine is to three is to one. देखिए भैया, अब हम एक एक करके पढ़ेंगे डोमिनेंट एपिस्टेसिस क्या है और रेसेसिव एपिस्टेसिस क्या है। देखिए दो आपको एक अंतर ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पे जो है ना डोमिनेंट एपिस्टेसिस में क्या है ना, यहाँ पे डोमिनेंट जो जीन होगा अपनी एक्टिविटी को शो करेगा, मतलब जो डोमिनेंट जीन है वो रेसेसिव जीन को, इसमें जो डोमिनेंट जीन है वो अदर अदर जीन के एक्टिविटी को ब्लॉक कर देगा। जैसे देखिए ये एक क्रोमोसोम है ना, ये एक क्रोमोसोम है, ठीक है। यहाँ पे एक जीन है, यहाँ पे जीन मान लीजिए कोई लेंथ का जीन है, ठीक है। तो इसके जो एलील होंगे कैपिटल ए स्मॉल ए है, ठीक है। यहाँ पे कोई अलग जीन है, ठीक है, यहाँ पे कैपिटल बी स्मॉल बी है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो डोमिनेंट डोमिनेंट वाला एलील है, जो ये है, ये रिसेसिव वाले एल इसके एक्टिविटी को ब्लॉक कर दे रहा है। देखिए जो डोमिनेंट एलील है ये रिसेसिव को ब्लॉक कर दे रहा है, नए नए एक्सप्रेस हो रहा है। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, जो रिसेसिव जीन है, देखिए इन दोनों में जो डोमिनेंट है, ठीक है, मान लीजिए ये वाला डोमिनेंट है, ये बी वाला रिसेसिव है, ठीक है।
तो डोमिनेंट जीन क्या है, बी की एक्टिविटी को सप्रेस कर दे रहा है, सप्रेस का निशान ये है। और लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, रेसिव वाले में क्या हो रहा है, जो रेसिव जीन है, मान लीजिए बी वाला रेसिव है, तो बी वाला रेसिव जीन है जो ए की एक्टिविटी को सप्रेस कर दे रहा है ना। यहाँ पे डोमिनेंट जीन रेसिव जीन की एक्टिविटी को सप्रेस कर रहा है, और यहाँ पे क्या हो रहा है, रेसिव जीन डोमिनेंट जीन की एक्टिविटी को सप्रेस कर रहा है। हमारी बातें आपको समझ में आ गई। यहाँ पे क्या हो रहा है, डोमिनेंट जीन रेसिव जीन की एक्टिविटी को ब्लॉक कर रहा है, यहाँ पे रेसिव जीन डोमिनेंट जीन की एक्टिविटी को ब्लॉक कर रहा है, रोक रहा है, ठीक है। तो इसका रेशियो हमने आपको बताया है, आप मन में बोलिए twelve is to three is to one, इसका क्या है nine is to three is to four. अब हम एक एक करके देखेंगे। पहला हम देखेंगे डोमिनेंट एपिस्टेसिस क्या है। देखिए जो डोमिनेंट एपिस्टेसिस क्या है, epistasis due to dominant gene is known as dominant epistasis. हमने आपको एक लाइन का डिफिनेशन बताया है, क्या बताया बच्चा, डिफिनेशन क्या है, epistasis due to dominant gene is known as dominant epistasis. Epistasis किसके द्वारा है, डोमिनेंट जीन के द्वारा एपिस्टेसिस है। इसका मतलब क्या है, जो डोमिनेंट जीन है वो रेसिव जीन की एक्टिविटी को मास्क कर देगा, रोक देगा, ठीक है। लेकिन जो रेसिव एपिस्टेसिस है इसका क्या मतलब है, epistasis due to recessive gene is known as recessive recessive epistasis. यहाँ आप देंगे रिसेसिव एपिस्टेसिस, ठीक है बच्चा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो रिसेसिव जीन है वो डोमिनेंट जीन की एक्टिविटी को रोक दे रहा है। दोनों बातें समझ में आ गई, दोनों क्लियर है, दोनों क्लियर हो आप कमेंट बॉक्स में हर्ट करेंगे, ठीक है। अब देखिए आपका है डोमिनेंट एपिस्टेसिस। हम अब वन बाय वन करके समझेंगे डोमिनेंट एपिस्टेसिस का एग्जाम्पल क्या है, ठीक है। When one gene suppress the effect of another non allelic gene in dominant form form called as dominant epistasis. मतलब जो जीन अदर जीन की एक्टिविटी को ब्लॉक कर रहा है वो डोमिनेंट फॉर्म में ब्लॉक कर रहा है, इसीलिए इसको बोला जा रहा है डोमिनेंट एपिस्टेसिस। यहाँ पे हमने दो जीन लिया है, जीन ए है और जीन बी है। जीन ए के दो एलील हैं, कैपिटल ए स्मॉल ए, इसका भी डोमिनेंट रिसेसिव होगा। जीन बी है कैपिटल बी स्मॉल बी। देखिए इन दोनों जीन में जीन ए वाला डोमिनेंट जीन है, जीन बी वाला रिसेसिव जीन है। मतलब ये ए जीन क्या होगा, बी की एक्टिविटी को रोक देगा, ठीक है। इसीलिए ए जीन क्या है आपका डोमिनेंट है और बी जीन आपका रिसेसिव है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसका जीनोटाइप, जब आप ये वाला जीनोटाइप देखेंगे कैपिटल ए कैपिटल ए या कैपिटल ए स्मॉल ए, ये क्या करेगा, जहाँ पे रहेगा वो बी की एक्टिविटी को रोक देगा, सप्रेस कर देगा, ठीक है। और देखिए जब इस फॉर्म में जब स्मॉल ए स्मॉल ए प्रेजेंट होगा बी के साथ, कैपिटल बी के साथ जब small A small A present होगा तभी बी अपने बी जीन अपनी एक्टिविटी को शो करेगा, ठीक है। ये आपको अभी जब हम एग्जाम्पल बताएंगे तब ये जीन देख के, ये वाली बातें आपको टर्म देख के आपको पहचानना है कि कौन सा जीन अपनी एक्टिविटी को शो करेगा। देखिए ए जीन अपनी एक्टिविटी को शो कब करेगा, जब होमोजाइगस कंडीशन में हो या फिर हेट्रोजाइगस कंडीशन में रहेगा। बी चाहे होमो, ए के साथ बी चाहे होमोजाइगस हो चाहे हेट्रोजाइगस हो, किसी भी कंडीशन में बी अपनी एक्टिविटी शो नहीं करेगा, ठीक है। बी अपनी एक्टिविटी कब शो करेगा, जब बी के साथ स्मॉल ए स्मॉल ए है, ये चीज़ हो, या कैपिटल बी स्मॉल बी है इसके साथ स्मॉल ए है, ओ ए हो, ठीक है। बी अपनी एक्टिविटी को तभी शो करेगा जब स्मॉल ए हो, ठीक है, दोनों स्मॉल ए हो, ए, ए अपनी एक्टिविटी को ए हमेशा शो करेगा क्योंकि ये डोमिनेंट है। कोई भी एक डोमिनेंट एलील होगा तो ए अपनी एक्टिविटी को शो करेगा, लेकिन बी क्या होगा, बी उसी समय एक्टिविटी अपनी शो करेगा जब small A small A recessive condition में होगा, ठीक है। यहाँ पे हमने दिया है if small A small A then only B gene effect will be produced, तभी बी जीन के अफेक्ट को देखा जाएगा। इसीलिए ए जीन क्या है बच्चा, आपका डोमिनेंट जीन है और बी जीन आपका रेसेसिव है। ये आपका एपिस्टेटिक जीन है, बी आपका हाइपोस्टेटिक जीन है। इतना आपको समझ में आ गया। तो हेंस आपने यहाँ पे मेंशन भी कर दिया है, जीन ए क्या है आपका एपिस्टेटिक जीन है और बच्चा जीन बी क्या है मेरे प्यारे बच्चों, हाइपोस्टेटिक जीन है। एक बार बच्चों आप प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दें, ठीक है। एग्जाम्पल हमें हम देखेंगे, इसका बेस्ट एग्जाम्पल है fruit colour in summer squash. Summer squash जो बच्चा है इसका बॉटनिकल नेम है कुकुरबिटा पे, पेपो, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है जो कुकुरबिटा पेपो है। इस वाले एग्जाम्पल में इसको बहुत अच्छे से देखा जा सकता है, ठीक है, कुकुरबिटा पेपो में इसी को बोला जाता है समर स्क्वैश, कॉमन भाषा में समर स्क्वैश बोलते हैं। तो जो इसके फ्रूट का कलर है समर स्क्वैश कुकुरबिटा पेपो का, कुकुरबिटेसी फैमिली का है, उसमें ये एग्जाम्पल आप बहुत अच्छे से देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे दो जीन देखने को मिलता है, एक वाइट कलर के लिए जो वाइट फ्रूट, फ्रूट कलर होता है उसके लिए डब्लू जीन रिस्पॉन्सिबल होता है, और जो येलो होता है, जो इस कुकुरबिटा का जो येलो कलर होता है उसके लिए वाई जीन रिस्पॉन्सिबल होता है। यहाँ पे डोमिनेंट जीन कौन सा है, वाइट जीन है, और रेसिसिव कौन सा है, येलो कलर वाला जीन है। तो देखिए यहाँ पे हमने जीनोटाइप दिखाया है, जब कैपिटल डब्लू कैपिटल डब्लू या फिर कैपिटल डब्लू स्मॉल डब्लू रहेंगे तो ये क्या करेंगे, येलो जीन को सप्रेस कर देंगे ना। येलो जीन अपनी एक्टिविटी कब शो करेगा, जब स्मॉल डब्लू स्मॉल डब्लू होगा, जैसे हमने बी को शो करने के लिए बताया था, या फिर ये हो, कब हो, जब इसके साथ स्मॉल ए स्मॉल हो। तो जो येलो वाला है ये अपनी एक्टिविटी को कब शो करेगा, जब येलो के साथ ये वाला, ये वाला हो ना, या ये वाला हो, इसके साथ क्या हो, स्मॉल डब्लू स्मॉल डब्लू हो, ठीक है, तभी येलो अपना एक्सप्रेस करेगा। येलो कब, जब डब्लू वाला होमोजाइगस रिसेसिव कंडीशन में हो, ठीक है। अगर ये वाला जीनोटाइप आपको देखने को मिला, ये आपका क्या होगा, ग्रीन टाइप का होगा, ठीक है। यहाँ पे ना डब्लू ही डोमिनेंट है ना वाई ही डोमिनेंट है, ठीक है। तो यहाँ एक अलग स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा ग्रीन, और ये चीज़ आपको देखने को जब मिलेगा येलो, ठीक है। जब ये, जब ये रहेगा तो वाइट।
तो आपको यहाँ पे डोमिनेंट का रेशियो आपको कितना देखने को मिलेगा, twelve is to three is to one. कितना बच्चा, twelve is to three is to one, twelve is to three is to one, ये आपको रेशियो देखने को मिलेगा। ओके बच्चा, आइए हम लोग आगे देखते हैं। अब एग्जाम्पल जो हमने लिया है आपको दो में क्रॉस करवाना है, कुकुरबिटा पेपो का जो समर स्क्वैश है ना, उसमें हम जो पेरेंट फर्स्ट पेरेंट जनरेशन है उसमें हमने दो लिया है। ये देखिए आपका कैपिटल डब्लू कैपिटल डब्लू जब है तो ये वाइट कलर होगा, यहाँ पे स्मॉल डब्लू स्मॉल डब्लू है और कैपिटल वाई है। स्मॉल डब्लू है तो स्मॉल डब्लू से ये अपना वाइट कलर वाइट कलर नहीं शो कर पाएगा, तो येलो कलर ही शो होगा। तो वाइट और वाइट फ्रूट वाले और येलो फ्रूट वाले समर स्क्वैश में यहाँ पे क्रॉस करवाया गया। तो जो एफ वन जनरेशन है, फर्स्ट फिलियल जनरेशन है, ठीक है, पी वन से हमने आपको बताया पेरेंट जनरेशन, ये एफ वन से फिलियल जनरेशन। फर्स्ट जो फिलियल जनरेशन है ना उसमें क्या होगा, आल जो होगा वाइट कलर प्राप्त होंगे, क्योंकि यहाँ पे कैपिटल डब्लू है इसलिए सबके सब वाइट प्राप्त हुए। अब इन्हीं का हम सेल्फिंग करा के देखेंगे एफ टू जनरेशन में क्या प्राप्त होता है। तो यहाँ पे गैमेट हमको कैसे मिलेंगे, capital W small W capital Y small Y से गैमेट हमको बनाना है। देखिए एक बार कैपिटल डब्लू लेंगे, फिर ये दोनों ले लेंगे, कैपिटल वाई ये कैपिटल डब्लू स्मॉल वाई, फिर स्मॉल डब्लू लिए, फिर capital Y small W small Y, ये चार प्रकार के आपको गैमेट देखने को मिल गए। ठीक है, यहाँ पे हमने चारों गैमेट आपको दिखाया है, ये ये ये। ठीक है, अब इन्हीं का हमको ये हमको इन्हीं में सेल्फिंग करवाना है, मतलब मेल और फीमेल सेम वही वाइट वाले होंगे। ठीक है, मेल और फीमेल वाइट वाले में हमने सेल्फिंग करवाया, यहाँ पे हमने गैमेट रख दिया। ये देखिए capital W capital Y capital W small Y, एक बार हमने डब्लू वाले कैपिटल लिया है और ये लिया है Y Y capital Y small Y लिया है, एक बार हमने small Y small W small Y W लिया है, फिर कैपिटल वाई स्मॉल वाई। ठीक है, ऐसे हमने यहाँ पे भी गैमेट लिया है। ठीक है, तो एक इसको रखना है, एक इसको रखना है। तो हमने जब यहाँ पे रखा तो यहाँ पे capital W capital W capital Y capital Y, ठीक है, यहाँ पे capital W capital W capital Y और स्मॉल वाई, स्मॉल डब्लू, ये देखिए capital W small W capital Y small Y. ठीक है, पहले इसको रखिए फिर इसको रखिए, कैपिटल डब्लू यहाँ देखिए, स्मॉल डब्लू यहाँ, कैपिटल वाई स्मॉल वाई। ठीक है, ऐसे ऐसे हमने पूरा रख दिया। ठीक है, तो हमको जो जीनोटाइप प्राप्त हुआ वह यहाँ पे हमने देखा हमको ट्वेल्व क्या है, यहाँ पे एक साथ हमने फिर से इसको ले लिया है। अब देखिए ऐसे एक साथ आ जाता है, ऐसे आएंगे एक साथ। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे ये आया, ये जीनोटाइप आया। फिर यहाँ पे देखिए capital W capital W capital Y small Y, capital W capital W small Y small Y ना, यहाँ से कैपिटल डब्लू स्मॉल डब्लू इस कैपिटल वाई स्मॉल वाई, ये आ गया, यहाँ ये आया, यहाँ ये जीनोटाइप, ये जीनोटाइप, ये जीनोटाइप, ये ये ये। ठीक है, तो हमने आपको बताया था जब आपको कैपिटल डब्लू, देखिए कहीं भी आपको कैपिटल डब्लू इस फॉर्म में हो या फिर इस फॉर्म में हो, तो जीनोटाइप क्या होगा? बोलिए बोलिए। हाँ एस एस, आप बोल रहे सही, वाइट हो जाएगा। क्या होगा बच्चा? वाइट, ठीक है, गुड जॉब, ठीक है, एक्सेलेंट, आपने बहुत सही जवाब दिया। तो तो हम वाइट देखेंगे कहाँ कहाँ हमको मिलेगा। देखिए एक वाइट, दो वाइट, तीन, चार, क्योंकि यहाँ पे कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू है, ये देखिए वाइट होगा ना, सही है ना, किसी को प्रॉब्लम तो नहीं, कंफ्यूजन कमेंट करिए, बताइए। यहाँ पे वाइट, यहाँ पे वाइट, यहाँ भी वाइट, यहाँ भी वाइट, क्योंकि यहाँ पे कैपिटल डब्ल्यू है, ठीक है, कैपिटल डब्ल्यू यहाँ पे भी, यहाँ पे वाइट, यहाँ पे, तो टोटल वाइट कितने हो गए आप बताएंगे? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। तो हमारा कितना बारह कितना हो गया बच्चा? वाइट वाला बारह हो गया। एक बार फिर से यहाँ पे लिखते हैं अच्छे से, पेन की साइज़ थोड़ा पतला किए ना, तो ट्वेल्व हमारा क्या हो गया वाइट ना बच्चा। अब हमने देखा येलो, येलो कब होगा? जब स्मॉल डब्लू स्मॉल डब्लू वाला कंडीशन हो और ये कैपिटल हो, या फिर इसके साथ क्या हो, स्मॉल डब्लू स्मॉल डब्लू इसके साथ हेटेरोजाइगस हो, ठीक है। तो हमारा येलो देखने को मिलेगा। देखिए एक अभी मैं मिटाऊंगी तो पूरा मिट जाएगा, ठीक है। तो हमारा एक, अच्छा मिटा ही देते हैं, तो एक ये येलो हो गया, एक ये येलो हो गया, तीन येलो हो गया, तीन आपका क्या होगा बच्चा येलो, और ट्वेल्व कितना होगा वाइट, डब्लू से लिख देते हैं, और एक आपको ग्रीन मिलेगा, क्योंकि हमने आपको बताया था जब small W small W small Y small Y हो तो आपको ग्रीन देखने को मिलेगा। तो हमने क्या रेशियो देखा, हमने रेशियो देखा फिनोटिपिक रेशियो ही हमारा क्या है बच्चा, फिनोटिपिक हमारा रेशियो है twelve is to three is to one. Twelve क्या है बच्चा, ट्वेल्व है आपका वाइट, क्या है बाबू, ट्वेल्व है आपका वाइट, और थ्री क्या है आपका येलो है, क्या है बच्चा, थ्री ना आपका है येलो, एक आपका क्या है बाबू ग्रीन है, क्या है बच्चा आपका ग्रीन है। तो आपका एक ग्रीन हो गया, तीन येलो हो गया, बारह क्या है आपके वाइट है। तो आपका जीनोटिपिक रेशियो क्या है बच्चा, तो जीनोटिपिक रेशियो हमने डाई हाइब्रिड क्लास में आपको एक सौ इक्कीस ऐसे करके बताया ना, वो वाला ये आपका जीनोटिपिक रेशियो, लेकिन फिनोटिपिक रेशियो यही आपका इंपॉर्टेंट है, यही पूछता है एग्जाम में, यही आपको याद रखना है। इसका क्या होगा भैया, twelve is to three is to one. Twelve क्या है वाइट है, तीन क्या है येलो है, एक क्या है ग्रीन है। ये आपका हो गया डोमिनेंट एपिस्टेसिस। तो डोमिनेंट एपिस्टेसिस में हमने देखा कि यहाँ पे एपिस्टेसिस जो डोमिनेंट जीन है वो रिसेसिव जीन को मास्क कर दे रहा है। इसका रेशियो क्या आपको देखने को मिला, twelve is to three is to one. हमने इसका एग्जाम्पल क्या लिया, समर स्क्वैश लिया, या फिर इसको इसकी बॉटनिकल नेम है कुकुरबिटा पेपो, ठीक है बच्चा।
तो आशा करते हैं आपको ये डोमिनेंट एपिस्टेसिस अच्छे से समझ में आ गया। एक बार आप अच्छे से रिकॉल कर लें। अब हमको आगे पढ़ना है रेसियो एपिस्टेसिस। क्या पढ़ना बच्चा? रेसियो एपिस्टेसिस। तो रेसियो एपिस्टेसिस को ही बोला जाता है सप्लीमेंट्री जीन। यहाँ पे हम आपको रेसियो एपिस्टेसिस या सप्लीमेंट्री जीन के बारे में बताएंगे, दोनों एक ही नाम है, ठीक है। आप चाहे अलग से सप्लीमेंट्री जीन को पढ़ें, चाहे इसी में पढ़ लें, हम यहाँ पे आपको इसी पे पढ़ाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम रेसियो एपिस्टेसिस का रेशियो क्या है, nine is to three is to four. क्या है बच्चा? Nine is to three is to four. इसी ये इसका फिनोटिपिक रेशियो है। डोमिनेंट का क्या है? Twelve is to three is to one. Okay बच्चा, तो यहाँ क्या है बच्चा, यहाँ पे हमने आपको डेफिनेशन बताया है, when one gene mask the effect of another non allelic gene in recessive form. यहाँ पे क्या हो रहा है, जो रेसेसिव जीन है वो डोमिनेंट जीन की एक्टिविटी को सप्रेस कर दे रहा है, इनहिबिट कर दे रहा है। तो यहाँ पे दो जीन, जैसे हमने ऊपर आपको दिखाया था, जीन ए जीन बी, यहाँ पे जीन ए को ऊपर हमने डोमिनेंट लिया था, यहाँ भी डोमिनेंट ले ले रहे हैं, ये डोमिनेंट है और ये रेसेसिव है। तो यहाँ पे क्या होगा, रेसेसिव जीन क्या होगा, डोमिनेंट की एक्टिविटी को ब्लॉक कर देगा। यहाँ पे बी जीन इस कंडीशन में कहीं भी रहेगा ना, वो अपनी एक्टिविटी को शो करेगा, ठीक है। ए जीन अपनी एक्टिविटी को तभी शो करेगा जब ये वाला सिचुएशन हो ना, ए जीन इस फॉर्म में हो या फिर इस फॉर्म में हो, इसके साथ क्या हो, स्मॉल बी स्मॉल बी हो, ठीक है। ये वाला जीन रहेगा तो एक अलग करेक्टर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे भैया आपको देखना है इसका एग्जाम्पल क्या है। इसका एग्जाम्पल है कोट कलर इन मॉइस। हमने Lethality में भी कोट कलर ऑफ मॉइस को बताया था, यहाँ भी हम आपको एक एग्जाम्पल के माध्यम से कोट कलर ऑफ मॉइस के बारे में यहाँ पे हम सप्लीमेंट्री जीन आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे बी जीन क्या है आपका, डोमिनेंट है और यही सप्लीमेंट्री जीन है, ठीक है, क्योंकि यही अपनी एक्टिविटी को शो कर रहा है। रिसेसिव जीन यहाँ पे डोमिनेंट है, वो अपनी एक्टिविटी को शो करेगा। यहाँ पे क्या होगा, रिसेसिव जीन अपनी एक्टिविटी को शो करेगा, उसी को डोमिनेंट जीन माना जा रहा है, ठीक है। तो देखिए जो कैपिटल बी कैपिटल बी इस होमोजाइगस फॉर्म में हो या फिर ये हेट्रोजाइगस फॉर्म में हो, तो ये ब्लैक करेक्टर को शो करेगा। कब शो करेगा, यहाँ जब ए एब्सेंट हो, ठीक है। बी और ए के साथ क्या शो करेगा, एगोटी। जब कैपिटल बी और कैपिटल ए होंगे तो ये अलग करेक्टर शो करेंगे, एगोटी, ठीक है, कोई कलर नहीं रहेगा, ठीक है। और जब स्मॉल बी स्मॉल बी रहेगा तो ये रेसिसिव फॉर्म में रहेंगे, ये सप्रेस करेंगे the effect of gene A, so no colour, that is albino. Agouti तो कलर है, जब स्मॉल बी स्मॉल बी रहेगा ए के साथ तो कोई कलर नहीं आएगा, वो एल्बाइनो है। तो capital B capital capital B रहे या कैपिटल बी स्मॉल बी रहे तो ब्लैक देखे देखने को मिलेगा। कब देखने को मिलेगा, जहाँ पे कैपिटल ए आपका एब्सेंट हो। थोड़ा सा ये ध्यान देनी बात है, वहाँ पे अलग था, यहाँ पे अलग है, ठीक है। स्मॉल बी ए के साथ रहेगा जब कैपिटल बी भी हो, इस कंडीशन में हो, इसी के साथ कैपिटल ए हो, ठीक है, या ये कंडीशन हो, तो आपको यहाँ पे एक अलग कलर एगार्टी देखने को मिलेगा, ठीक है। और जब कैपिटल बी कैपिटल बी हो और स्मॉल ए कैपिटल ए एब्सेंट हो, मतलब ये वाली चीज़ें हो, इसके साथ स्मॉल ए है, तो आपको देखने को मिला ब्लैक कलर। अब जहाँ स्मॉल बी स्मॉल बी आपको देखने को मिलेगा, ये रेसिव जीन है, ये जब दोनों जीन रेसिव फॉर्म में भी प्रेजेंट होगा तो ये क्या करेगा, एक कलर की एक्टिविटी को, एक ही एक्टिविटी को ब्लॉक कर देगा। तो यहाँ पे रेसिव जीन क्या कर रहा है, डोमिनेंट जीन की एक्टिविटी को ब्लॉक कर रहा है। तो यहाँ पे रेसिव जीन ही डोमिनेंट जीन की एक्टिविटी को ब्लॉक कर रहा है। जब भी रेसिव फॉर्म में होगा तो कैपिटल ए की एक्टिविटी को ब्लॉक कर देगा। अगर ऊपर वाला कंडीशन रहता तो यहाँ पे अलग करेक्टर शो करता है, ये वाला अपना करेक्टर शो करता है, लेकिन रेसिव फॉर्म में होने के कारण बी कैपिटल ए की एक्टिविटी को ब्लॉक कर दे रहा है, ठीक है। तो कौन सी कलर आ रहा है, एल्बाइनो कलर आ रहा है, ठीक है, नो कलर आ रहा है। तो यहाँ पे हमने क्रॉस करवाया है एक ब्लैक माइस का, एक एल्बाइनो माइस का, ठीक है, एल्बाइनो माइस का और ब्लैक। ब्लैक देखिए किस टाइम में, जब कैपिटल बी है, कैपिटल बी है, इसके साथ small A small A black होगा। एल्बाइनो कब होगा, जब capital small B small B होगा तो क्या होगा, ये कैपिटल ए की एक्टिविटी को ब्लॉक कर देगा, ठीक है। और उस तरह जब कैपिटल ए रहेगा तो एगार्टी कलर देगा, ठीक है। तो फर्स्ट जनरेशन जो एफ वन जनरेशन, ये पेरेंट है, पी वन है, तो एफ वन जनरेशन में आल क्या है, एल्बाइनो है। एल्बाइनो क्यों है भैया, क्योंकि यहाँ पे आपने देखा कैपिटल ए है और ये कैपिटल बी के साथ है, ठीक है, तो एल्बाइनो कलर आपको देखने को मिला है, ठीक है। अब इनके गैमीट क्या होंगे, इनके गैमीट होंगे capital A capital B capital A small B small A capital B small A small B, ये गैमीट हुआ। अब इनकी सेल्फिंग कराएंगे तो जो प्रोजनी आपको देखने को मिल रहे हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। कौन सा रेशियो है बच्चा, nine is to three is to four. तो यहाँ पे क्रॉस हमने यहाँ पे करवाया है, आप देख लेंगे अच्छे से चार्ट में बना के देख लेंगे। तो हमको nine is to three is to four का रेशियो देखने को मिलेगा, nine is to three is to four. तो नाइन हमको क्या देखने को मिलेंगे, एगॉटी। एगॉटी नाइन देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। क्यों भैया अच्छा बच्चा आपको यहाँ पे क्यों आपको देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे कैपिटल ए है। कैपिटल ए के साथ क्या देखने को मिल रहा है आपका, कैपिटल ए जहाँ जहाँ है वहाँ आपको एगार्टी देखने। अब देखिए जब कैपिटल बी जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, होमोजाइगस या हेट्रोजाइगस कंडीशन में हो, ठीक है। देखिए कैपिटल बी होमोजाइगस हो या हेट्रोजाइगस, लेकिन उसके लिए जो स्मॉल ए स्मॉल ए जरूरी है। तो जहाँ पे स्मॉल ए स्मॉल ए है आपको वहाँ पे ब्लैक देखने को मिलेगा। देखिए ये बी वाला अपने करेक्टर को शो कर रहा है, मतलब B small A small A present है, इसीलिए बी अपना शो कर रहा है। तो तीन ठो आपको ब्लैक देखने को मिल गया, तीन ब्लैक मिल गया, नाइन एगार्टी मिल गया और चार एल्बाइनो। चार में नो कलर होगा क्योंकि यहाँ रेसिव फॉर्म में बी है। जब बी रेसिव फॉर्म में होगा तो क्या करेगा, ए के करेक्टर को शो करने नहीं देगा, ठीक है।
तो यहाँ पे nine is to three is to four आपको देखने को मिल रहा है। ओके बच्चा, nine is to three is to four आपको देखने को मिल रहा है। ये आपका फिनो फिनोटिपिक रेशियो है nine is to three is to four. Nine क्या है, एगाटी, थ्री क्या है, ब्लैक है। ब्लैक होने के लिए कैपिटल बी या स्मॉल बी, इसके साथ स्मॉल ए होना चाहिए, ठीक है। एल्बाइनो होने के लिए क्या चाहिए बच्चा, बी जो है वो स्मॉल फॉर्म में होना चाहिए, ठीक है, तब होगी एल्बाइनो। ओके बच्चा, तो ये आपका फिनोटिपिक रेशियो है। फिनोटिपिक रेशियो आपका है nine is to three is to four. तो बच्चा that's all about epistasis. अब नेक्स्ट लेक्चर में हमको क्या पढ़ना है, कम कम कंप्लीमेंट्री जीन। कंप्लीमेंट्री जीन का रेशियो आपको हमने नाइन इज टू सेवन बताया है बच्चा। नेक्स्ट लेक्चर में हम कंप्लीमेंट्री जीन पढ़ेंगे। ये लेक्चर काफ़ी बड़ा हो गया, तो थैंक यू सो मच बच्चा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट वीडियो के साथ, और आप तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ठीक है।